जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे BS Sharma Bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, सावन महीने का आखिरी सोमवार 16 अगस्त का पड़ रहा है। आखिरी सोमवार के दिन भगवान शिव जी की कृपा प्राप्ति के लिए भक्त अपनी मनोकामना की प्राप्ति के लिए अनेक प्रकार से शिव जी को प्रसन्न करते हैं, शिव जी का पूजन करते हैं। दोस्तों, कहते हैं ना, अंत भला सो भला। अंत के दिन जब भगवान शिव जी सावन के महीने की विदाई करते हैं, उस समय पर भगवान शिव जी को प्रसन्न कर लिया जाए, सब भगवान शिव जी की कृपा से भक्त की सभी मनोकामना पूरी हो जाती है। दोस्तों, भगवान शिव जी की पूजा करें विशेष विधि विधान से नहीं तो साधारण विधि से भगवान शिव जी की पूजा अवश्य करें और भगवान शिव जी पर ये चीज चढ़ा करके, इसे गल ला करके, अगर पुत्र की कामना है, संतान की कामना है, तो इसे ग्रहण कर लिया जाए तो निश्चित रूप से पुत्र संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आपको करना यह है कि 16 अगस्त को भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर के सबसे पहले भगवान शिव जी का अभिषेक करना है। आप कच्चे दूध में गंगा जल डाल करके अभिषेक करें और पंचामृत ले जा सकें तो ज्यादा अच्छा है। भगवान शिव जी की विधि, विशेष विधि विधान से पूजा करते हुए, जैसे पंचामृत से आपने पूजा करी, फिर शुद्ध जल से अभिषेक किया, इसके बाद भगवान शिव जी को चंदन का त्रिपुंड बना करके टीका लगाया, भगवान शिव जी को बेलपत्र चढ़ाएं, पुष्प माला चढ़ाएं, धतूरे का पुष्प चढ़ाएं, जो भी आपके पास में उपलब्ध है उसी के द्वारा आप पूजा कर सकते हैं। फिर भगवान शिव जी पर आपको जो है 10 ग्राम शिवलिंगी के बीज चढ़ाने हैं और भगवान शिव जी पर साबुत चावल के दाने चढ़ाने एक मुट्ठी और शिवलिंगी के बीज चढ़ाने हैं। इनको भगवान शिव जी पर चढ़ा करके शिवलिंग पर अर्पित करके फिर अपने हाथ में जल लेकर के आपको संकल्प करना है कि प्रभु, मैं पुत्र प्राप्ति की इच्छा से, यानी जिसकी संतान प्राप्ति की इच्छा हो, संतान प्राप्ति की इच्छा से आपको ये वस्तुएं अर्पित कर रही हूँ, आप मेरी मनोकामना पूरी करें। अगर आपके पास में पानी वाला नारियल हो, जटा वाला, तो वो भी चढ़ा सकते हैं। वो भी अपनी मनोकामना बोल के पूरा साबुत दिन छील करके नहीं चढ़ाएं, शिवलिंग पर नारियल पूरा अर्पित कर दें। भगवान शिव जी की धूप दीप कपूर से आरती करने के बाद में शिवलिंगी के बीज और चावल के दाने उठा करके ले आए, जो अपने चढ़े हुए हैं उन्हीं को उठा के ले आए और नारियल को भी उठा लाएं। नारियल को अपने पति के द्वारा छिलवा करके मंगलवार की सुबह उसका बीज सूर्य उदय से पहले पूर्व दिशा की तरफ मुख करके उसको निकल जाना है। अगर बीज नहीं निकले तो नारियल की गिरी खा सकते हैं। और जो शिवलिंगी के बीज और चावल हैं उनको सुखा करके पीस करके चूर्ण बना लें और 5 दिन अगर पुत्र चाहिए तो बछड़े वाली गाय के दूध के साथ, अगर आपको चाहिए कि किसी भी प्रकार से संतान प्राप्ति हो जाए, चाहे पुत्र हो या पुत्री हो, तो आप सादा गाय के दूध के साथ में उसे सुबह के समय 5 दिन खाली पेट लेना है। उस समय पर 5 दिन आपको जो है सात्विक विचार रखने हैं। दोस्तों, इस प्रकार से भगवान शिव जी की पूजा करेंगे तो आपको पुत्र संतान की प्राप्ति अवश्य होगी। और बछड़े वाली गाय का दूध नहीं मिलता है तो आप भगवान श्री कृष्ण को स्नान करा करके उस जल में गंगा जल मिला करके उससे ले सकते हैं। दोस्तों, इस प्रकार से भी ये उपाय किया जाए तो आपकी सभी प्रकार की रुकावट दूर होंगी, निश्चित रूप से पुत्र संतान प्राप्ति का वरदान प्राप्त होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में और जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्णा।